दोस्तों, दुनिया में कई ऐसी जगहें हैं जिनका रहस्य आज भी महज एक पहेली बना हुआ है और ये जगहें सिर्फ रहस्यमयी कहानियों के लिए ही जानी जाती हैं। दुनिया में कई ऐसी जगहें हैं जहां कोई नहीं जाता, क्योंकि या तो वे खुद ही इतनी खतरनाक हैं कि वहां इंसानों का जाना संभव ही नहीं है, या तो फिर वहां इंसान चाह कर भी नहीं जा सकता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही रहस्यमयी जगहों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में आज से पहले आपने शायद ही पढ़ा या सुना हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर एक पर है rainbow river. दोस्तों, जब भी हम नदी का नाम सुनते हैं तभी हमारे मन में बहता हुआ पानी या खूबसूरत झरने आने लगते हैं, लेकिन शायद ही आपने कभी इस colourful river के बारे में सुना हो। कोलंबिया में स्थित यह नदी अलग अलग रंगों की दिखाई देती है। हालांकि इस नदी का पानी बाकी नदियों के जैसा ही है। कुछ लोगों का कहना है कि इस नदी में अलग अलग फंगस व एल्गी होने के कारण इस नदी का पानी रंगीन हो जाता है और नदी एक इंद्रधनुष के जैसी रंग बिरंगी दिखाई देती है। लेकिन यह कारण नदी के रंगीन होने के लिए पर्याप्त नहीं है। वास्तव में इस नदी की गहराई में ऐसे पौधे उगते हैं जो अलग अलग मौसम में अलग अलग रंग बदलते रहते हैं, जिसके कारण यह नदी हमें रंग बिरंगी दिखाई देती है और इसी कारण से इस नदी को दुनिया भर में एक अलग पहचान मिली हुई है। नंबर दो पर है marble caves. दोस्तों, वैसे तो आपने कैव्स यानी गुफाओं के बारे में सुना ही होगा, लेकिन अब हम आपको दुनिया की ऐसी गुफाओं के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके रहस्यों से वैज्ञानिक भी हैरान हैं और ये कैव्स मार्बल कैव्स के नाम से जानी जाती है। दोस्तों, ये देखने में काफ़ी सुंदर तो है ही, लेकिन पानी में होने के कारण इन पर पड़ने वाली परछाइयाँ इन्हें और भी खूबसूरत बनाती हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें अजीब क्या है, तो आपको बता दें कि इन कैप्स को पूरी तरह से नेचुरली डिज़ाइन किया गया है। कहा जाता है कि इन गुफाओं को ये आकार इनमें से गुजरने वाली हवाओं एवं पानी से मिला है। इससे भी अजीब बात यह है कि इन गुफाओं के अंदर का पानी बाहर के पानी के मुकाबले ज़्यादा ठंडा होता है। दोस्तों, यह बात भी सोचने वाली है कि जो मार्बल सबसे मजबूत पत्थरों में से एक माना जाता है, उसे नेचर ने हजारों साल पहले ही काटकर इन अद्भुत गुफाओं में तब्दील कर दिया था। नंबर तीन पर है rainbow mountain. दोस्तों, जब भी हम mountain यानी पर्वतों की बात करते हैं तभी हमारे मन में mountain एवरेस्ट या हिमालय जैसी पर्वत श्रृंखलाओं के ख्याल आने लगते हैं, लेकिन चाइना के नेशनल जियोलॉजिकल पार्क में स्थित ये पहाड़ बहुत ही अजीब हैं क्योंकि ये बहुत ही अलग अलग रंगों के दिखाई देते हैं।
इस पहाड़ की चोटियों का निर्माण कुछ इस प्रकार से हुआ है कि जब इन पर सूरज की किरणें पड़ती हैं तो ये अलग-अलग रंगों की दिखाई देती हैं। बारिश के मौसम के बाद जब इन पहाड़ों पर घास उगती है तो इनकी खूबसूरती में चार चांद लग जाते हैं। इसीलिए इस जगह को दुनिया की सबसे खूबसूरत जगहों में से एक माना जाता है। नंबर चार पर है ग्रेट mountain वॉल। दोस्तों, इंसान हजारों लाखों सालों से पृथ्वी पर निवास करता है और इन सालों में इंसान ने काफ़ी प्रगति भी की है, लेकिन यह जगह जो आप देख रहे हैं यह वो जगह है जहां इंसानों के जीवन की शुरुआत हुई थी। पच्चीस मील के क्षेत्र में फैली इस जगह को ह्यूमन सिविलाइजेशन की जननी के रूप में जाना जाता है। पुरातत्वविदों को यहाँ पर कई अवशेष मिले हैं जो अब तक के सबसे पुराने अवशेष माने जाते हैं। नंबर पाँच पर है mountain पिलर्स। दोस्तों, वैसे तो पहाड़ काफ़ी लंबे चौड़े होते हैं, लेकिन चाइना के नेशनल पार्क में मौजूद इन पहाड़ों के बारे में शायद ही आपने सुना हो, क्योंकि ये पहाड़ काफ़ी ऊंचे तो हैं लेकिन चौड़े नहीं हैं। और इन्हीं पहाड़ों को देखकर सुपरहिट मूवी अवतार में floating mountain बनाने का आइडिया लिया गया था। इन पहाड़ों के बीच सफ़र करने के लिए केबल लाइंस का इस्तेमाल किया जाता है और आपको बता दें कि यहीं पर दुनिया की सबसे ऊंची तथा लंबी केबल लाइंस भी मौजूद है। नंबर छः पर आता है आइस केव्स। दोस्तों, आइसलैंड की बर्फीली गुफाएं पूरी दुनिया में अपनी खूबसूरती के लिए जानी जाती हैं, क्योंकि इन केव्स में पूरे साल बर्फ जमी रहती है और बर्फ की वजह से यह जगह एक बर्फ के पहाड़ जैसी दिखाई देती है। और जब इस बर्फ पर सूरज की रोशनी पड़ती है तो यह बर्फ अलग-अलग रंगों में चमकने लगती है, जिससे कि इसकी खूबसूरती कई गुना बढ़ जाती है। ये गुफाएं दुनिया की सबसे बड़ी और ठंडी बर्फीली गुफाओं में गिनी जाती है। नंबर सात पर आता है fingalcaves. दोस्तों, स्कॉटलैंड के पास मौजूद इन केव्स के बारे में शायद ही आपने सुना होगा। ये केव्स लगभग सौ साल पुरानी हैं और आज के समय में यह स्थान एक टूरिस्ट प्लेस बन चुका है। ये केव्स एक बेहतरीन इंजीनियरिंग और कलाकृति का नमूना है, लेकिन उससे भी अधिक अचंभित करने वाली बात यह है कि इन केव्स को किसी इंजीनियर ने नहीं बल्कि नेचर ने बनाया हुआ है। यह बात सुनने में भले ही आश्चर्यजनक लग रही हो, लेकिन सच तो यही है। इन गुफाओं की एक खास बात यह भी है कि जब भी इन केव्स में से हवा गुजरती है तो यह बड़ी ही सुरीली आवाज़ को जन्म देती है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।